हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? बेटा आज हम बात करेंगे आपके चैप्टर 13 के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं। चैप्टर 13 इसके जो जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो सभी पॉइंट आज डिस्कस करेंगे। इसमें अगर मैं प्रीवियस दस दस ईयर के जो अगर पेपर देखूँ जो बोर्ड के हुए हैं, तो magnetic effects of electric current के टोटल 20 क्वेश्चन ऐसे हैं, 20 क्वेश्चन ऐसे हैं जिसे आप आँख बंद करके याद करके चले जाओ, क्योंकि पिछले 10 सालों के पेपर में देखा जाए तो इन्हीं 20 क्वेश्चन में से आ रहा है, चाहे वो कंपार्टमेंट का पेपर हो, नॉर्मल बोर्ड का पेपर हो, तो जो पिछले 10 सालों के पेपर में आ रहा है हम उसकी बात कर रहे हैं। तो आपको 20 क्वेश्चन याद करने, केवल 20 क्वेश्चन याद करने। बहुत बड़ा चैप्टर है बेटा, चैप्टर अपने आप में बहुत बड़ा है, लेकिन आप अगर 20 क्वेश्चन याद कर लोगे जो मैं आपको बताने वाला हूँ तो आपका काम बन जाएगा, ईजिली आप पेपर में कर आओगे। ठीक है बेटा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना, एक एक पॉइंट को नोट करते जाना। सबसे पहला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो आता है what is magnetic field. Magnetic field होता क्या है? आपसे पूछा जाएगा कि मैग्नेटिक फील्ड की डेफिनेशन बताओ। What is magnetic field? Magnetic field किसे कहते हैं? The area around a magnetic, magnet के चारों ओर का एरिया। मान लो ये मैग्नेट है, ठीक है, ये मैग्नेट है, तो मैग्नेट के चारों तरफ का जो एरिया होगा in which its magnetic force can be experience, जहाँ ये मैग्नेट अपना फोर्स लगा सकता है। भाई ये मैग्नेट है, अभी अपना फोर्स तो लगाएगा ना, तो इसके चारों तरफ का एरिया जहाँ पे मैग्नेट अपना फोर्स लगा सकता है चारों डायरेक्शन में, उसे हम मैग्नेटिक फील्ड बोलते हैं। और इसका ऐसा यूनिट जो होता है वो टेस्ला होता है। क्या होता है बेटा? टेस्ला। याद रखोगे, ये मैग्नेटिक फील्ड की डेफिनेशन है। मैग्नेटिक फील्ड का मतलब है वो एरिया जहाँ मैग्नेट अपना पावर लगा सकता है, जहाँ अपना मैग्नेट अपना फोर्स लगा सकता है, चारों डायरेक्शन में मैग्नेट अपना फोर्स लगा सकता है, तो इसलिए इसको मैग्नेटिक फील्ड बोलेंगे। इस पूरे एरिया को हम मैग्नेटिक फील्ड बोलेंगे, क्योंकि जो बीच में मैग्नेट है वो चारों डायरेक्शन में इक्वल फोर्स लगा सकता है, तो वो एरिया जहाँ मैग्नेट अपना फोर्स लगा सकता है उसे मैग्नेटिक फील्ड बोलते हैं। और इसका ऐसा यूनिट हो जाए तो वो टेस्ला होता है। बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट स्टडी करनी है ताकि आप कंफ्यूज ना हो क्या लिखना है एग्जाम के अंदर, वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। हेडिंग डालना, अपनी एक फेयर कॉपी बना लो, केवल 20 क्वेश्चन आपको लिखना है अपनी फेयर कॉपी में। पहला हेडिंग डालो मैग्नेटिक फील्ड, इसकी डेफिनेशन यहाँ से यहाँ तक खत्म करना है। ठीक है बेटा, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट, कोई अगरम सगरम कोई आलतू फालतू के टॉपिक हम स्टार्ट ही नहीं करेंगे, केवल पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करेंगे एग्जाम के पर्पज से। नेक्स्ट पॉइंट है characteristics of magnetic field line, कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन के कौन कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन के वैसे तो 5-6 कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, लेकिन आपको 2-3 याद करके जाना है। ठीक है बेटा, मैग्नेटिक फील्ड लाइन के कौन कौन सी प्रॉपर्टी होती है, आपसे पूछा जाएगा what are the characteristics of magnetic field line, कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन के कौन कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। तो पहला, जितने भी मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स होते हैं वो हमेशा नॉर्थ पोल से निकलता है और साउथ पोल में जाकर खत्म होता है। Arise from north, north pole, यानी जितनी भी मैग्नेटिक फील्ड लाइन होती है वो नॉर्थ पोल से तो अराइज होता है, निकलता है, and end into south pole, और साउथ पोल में जाके खत्म हो जाता है। पहला। सेकंड, मैग्नेटिक फील्ड लाइन हमेशा क्लोज होता है। कैसा होता है? क्लोज्ड, हमेशा क्लोज कर्व्ड होगा, यानी सर्कुलर, सेमी सर्कल के फॉर्म में होगा, क्लोज कर्व के रूप में होगा, स्ट्रेट लाइन में नहीं होगा। तो दो आप कम से कम दो तो याद कर ही सकते हो कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन की कौन कौन सी प्रॉपर्टी होती है। पहली प्रॉपर्टी मैंने आपको क्या बोला कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो होता है वो नॉर्थ पोल से निकलता है और साउथ पोल में जाके खत्म हो जाता है। सेकंड आपको याद रखना है जितने भी मैग्नेटिक फील्ड लाइन होती है वो क्लोज कर्व्ड होती है, मतलब सेमी सर्कल के फॉर्म में होती है। और तीसरा जो मैं आपको बोलूंगा वो ये वाला कैरेक्टर है, बस ये तीन कैरेक्टर याद करके चले आना। Magnetic field line never intersect each other, magnetic field line कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती। अब आपसे एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट क्यों नहीं करती। आपने तो बोल दिया कि magnetic field line never intersect each other, कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती। तो एग्जाम में ये पूछा जाता है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट क्यों नहीं करती, तो because as for two line to intersect, अगर ये दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगी ना बेटा, तो there must be two north direction at a point, तो एक ही पॉइंट पे दो नॉर्थ डायरेक्शन बन जाएंगे। अगर दो लाइन एक दूसरे को, अगर दो लाइन, अगर दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगी तो एक ही पॉइंट पर दो नॉर्थ पोल बन जाएंगे, जो कि पॉसिबल नहीं है, विच इज नॉट पॉसिबल। इसलिए बच्चों मैग्नेटिक फील्ड लाइन कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती। तो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि भाई मैग्नेटिक फील्ड लाइन के कैरेक्टरिस्टिक्स बताओ, प्रॉपर्टी बताओ। तो पहली प्रॉपर्टी आपको याद रखना है कि magnetic field line north pole से अराइज होती है एंड साउथ पोल में जाके एंड हो जाता है। मैग्नेटिक फील्ड लाइन हमेशा क्लोज कर्व्ड होती है, सेमी सर्कल के फॉर्म होती है। मैग्नेटिक फील्ड लाइन कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती। क्यों? क्योंकि अगर दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगी तो एक ही पॉइंट पे दो नॉर्थ पोल बन जाएंगे, जो कि पॉसिबल नहीं है। बाकी और भी कैरेक्टर हैं, आप पढ़ना चाहो तो पढ़ लेना, लेकिन मेरे हिसाब से तीन कैरेक्टर बहुत ज़्यादा इनफ है, इससे ज़्यादा मार्क्स का कभी आता नहीं है। चलिए पॉइंट नंबर थर्ड पे आते हैं बेटा। पॉइंट नंबर थर्ड है हमारा right hand thumb rule. Right hand thumb rule as it is exam में आता है कि what is the right hand thumb rule. आपसे पूछ लेगा कि राइट हैंड थंब रूल क्या होता है। पहले आप डायग्राम से समझो। ये बेटा स्ट्रेट कंडक्टर, ये एक स्ट्रेट कंडक्टर है। कौन सा कंडक्टर है? इसे बोलेंगे स्ट्रेट कंडक्टर। आपने इस स्ट्रेट कंडक्टर को, सीधे चालक को अपने हाथ में, राइट हैंड में पकड़ लिया, दाएं हाथ में पकड़ लिया, कुछ इस प्रकार से पकड़ा जिस प्रकार से डायग्राम दिया हुआ है। इस प्रकार से आपने उसको प-, अ, जो आप पढ़ क्या रहे हो, राइट हैंड थंब रूल, तो आप किसमें, राइट हैंड के अंदर स्ट्रेट कंडक्टर को कुछ इस प्रकार से पकड़ोगे। तो अगर ऐसा हम स्ट्रेट कंडक्टर को पकड़ेंगे ना, तो ये जो हमारा थंब होगा, ये जो हमारा थंब होगा वो क्या रिप्रेजेंट करेगा? ये थंब रिप्रेजेंट करेगा हमारा करंट को। थंब क्या रिप्रेजेंट करता है? तो करंट को। और बाकी जो चारों फिंगर है, ये जो बाकी चारों फिंगर है, ये क्या रिप्रेजेंट करता है? तो ये मैग्नेटिक फील्ड को प्रेजेंट करता है। बस दो बातें याद रखनी है, सिर्फ दो चीज कमाल है और इसके फुल मार्क्स मिल जाते हैं। अगर हम किसी स्ट्रेट कंडक्टर को अपने दाएं हाथ में पकड़ लें, राइट हैंड राइट हैंड में पकड़ लें, अगर हम किसी स्ट्रेट कंडक्टर को, सीधे चालक को अपने राइट हैंड में पकड़ लें, तो जो थंब होगा वो करंट को रिप्रेजेंट करेगा और जो बाकी चार फिंगर है वो मैग्नेटिक फ़ील्ड को रिप्रेजेंट करेगा, जो भी आपने ऊपर पढ़ा है। तो यही चीज आपको डेफिनेशन में लिखनी है, ये डायग्राम नहीं बनाना, ये डायग्राम बनाने की आवश्यकता नहीं है, केवल आपको समझाने के लिए यूज करते हैं डायग्राम। अब बना सको, जल्दी बना सको तो बहुत बढ़िया, ठीक है। देखो इमेजन, इमेज करो you are holding a current carry conductor. मान लिया कि आपने करंट कैरी कंडक्टर, कंडक्टर यानी स्ट्रेट कंडक्टर अपने हाथ में ले लिया, एक स्ट्रेट कंडक्टर तुमने अपने हाथ में ले लिया इन योर राइट हैंड। मान लो कि तुमने एक स्ट्रेट कंडक्टर को, सीधे चालक को, स्ट्रेट कंडक्टर हो गया जैसे रॉड हो गया, भाई रॉड में करंट है तो रॉड को तो नहीं पकड़ सकते ना, तो मान लो कि आप रॉड को पकड़ लेते हो जो कि स्ट्रेट कंडक्टर है, सच that इस प्रकार से पकड़ते हो कि जो थंब है, आपका जो अंगूठा है, थंब है, वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, तो pointing to the direction of current. यही बोला था मैंने कि थंब किसको रिप्रेजेंट करता है, तो थंब रिप्रेजेंट करता है करंट को। अगर थंब रिप्रेजेंट करेगा ना करंट को, तो बाकी जो चार फिंगर है वो रिप्रेजेंट करेगा मैग्नेटिक फील्ड को। यही लिखा हुआ है देखो, such that thumb is pointing toward the direction of current. जो थंब होता है वो डायरेक्शन ऑफ करंट को रिप्रेजेंट करता है। देन द फिंगर्स, जो बाकी फिंगर है, रैप अराउंड द कंडक्टर, जो कंडक्टर के चारों ओर रैप्ड हैं, मिले हुए हैं, give the direction of magnetic field. ये हमें क्या बताते हैं, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड बताते हैं बच्चों। तो अगर आपके एग्जाम में आ जाए कि what is a right hand thumb rule, तो आपको पूरा लिखना पड़ेगा। आप इसे समझ सकते हो, बार बार वीडियो को देख के बार बार समझ सकते हो। क्या कह रहा है ये, इसमें यह कहा जा रहा है कि मान लो आपने कोई स्ट्रेट कंडक्टर अपने दाएँ हाथ में पकड़ लिया, ये स्ट्रेट कंडक्टर है, आपने अपने राइट हैंड में पकड़ लिया, ठीक है बेटा। आप इमेज करके देखो, पेन आपके पास है ना, पेन को राइट हैंड में पकड़ लो। अगर हम अपने दाएँ हाथ में स्ट्रेट कंडक्टर को पकड़ते हैं तो thumb will represent the current and the other four finger will represent the direction of magnetic field. जो बाकी चार उंगलियाँ हैं वो हमारे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है। तो इसे बोलते हैं बच्चों राइट हैंड थंब रूल, ठीक है बेटा। तो ये आंसर लिख के आओगे, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बड़े सिंपल सिंपल टॉपिक आपको बताऊँगा, ज्यादा मैं आपको बताऊँगा ही नहीं। मैंने कहा ना केवल बीस क्वेश्चन आपको याद करके जाना है। नेक्स्ट पॉइंट नंबर फोर पे आ चुके हैं हम, फैक्टर इफेक्टिंग मैग्नेटिक फील्ड, कि मैग्नेटिक फील्ड को कौन कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं। What are the factors affecting magnetic field, आपको एज इट इज पूछेगा कि what are the factor affecting magnetic field, magnetic field को इफेक्ट करने वाले कौन कौन से फैक्टर हैं। तो सबसे पहला आप बताओगे करंट। मैग्नेटिक फील्ड को इफेक्ट करता है कौन, करंट। ये क्या है, इसको बोलते हैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। सर जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब है अगर हम करंट को बढ़ा देंगे तो मैग्नेटिक फील्ड भी बढ़ जाएगा, और अगर हम करंट को घटा देंगे तो मैग्नेटिक फील्ड भी डिक्रीज हो जाएगा। आपको एग्जाम में क्या आएगा सर जी? एग्जाम में ही आएगा what are the factors affecting magnetic field, magnetic field को इफेक्ट करने वाले कौन कौन से फैक्टर हैं।
What are the factors affecting magnetic field? Magnetic field को इफेक्ट करने वाले कौन कौन से फैक्टर हैं? तो पहला फैक्टर कौन है? तो करंट है। क्या इफेक्ट करता है ये कि करंट को इंक्रीज करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड भी इंक्रीज होगा, करंट को डिक्रीज करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड भी डिक्रीज हो जाएगा। बच्चों मैग्नेटिक फील्ड को इफेक्ट करने वाला दूसरा फैक्टर कौन है? तो distance from the conductor. Conductor से डिस्टेंस, अभी अपॉन में लिखा हुआ है, वन अपॉन, अपॉन में क्यों लिखा हुआ है? इसका मतलब यह है कि अगर हम डिस्टेंस को बढ़ाएंगे तो मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज होगा, अगर डिस्टेंस को, सॉरी, अगर डिस्टेंस को इंक्रीज करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीज होगा। उल्टा होता है इसमें, क्योंकि अपॉन में लिखा ना तो उल्टा होगा। अगर डिस्टेंस को इंक्रीज करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज डिक्रीज होगा, अगर डिस्टेंस को डिक्रीज करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज हो जाएगा। तो आपसे एग्जाम में क्या पूछा था कि मैग्नेटिक फील्ड को कौन कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं? तो पहला फैक्टर कौन था? तो करंट था। दूसरा फैक्टर कौन था? तो डिस्टेंस फ्रॉम द कंडक्टर था। मैग्नेटिक फील्ड को तीसरा फैक्टर जो इफेक्ट करता है वो कौन है? तो number of turns, number of turns of the coil. Coil क्या होता है? आपने देखा होगा पंखे वगैरह को खोला होगा आपने, तो वहां कॉइलिंग होती है, कुंडली होती है, वायर को लपेटा जाता है, वायर को, बहुत सारे वायर को आपने देखा होगा लपेट रखा होगा, उसे बोलते हैं number of turns in the coil. तो मैग्नेटिक फील्ड को इफेक्ट करने वाला तीसरा फैक्टर कौन है? तो number of turns in the coil, कि आपने तार को कितनी बार कॉइलिंग करी है, उसकी कितनी बार कॉइलिंग की गई है, ये तीसरा इफेक्ट है। और चौथा कौन होता है? तो फोर्थ होता है nature of material. Nature of material, magnetic field is attractive in nature. Nature of material, कि आपने कौन सा मटेरियल का इस्तेमाल करा? भाई आपने लोहे का इस्तेमाल करा, आपने सोने का इस्तेमाल करा, आपने गोल्ड का इस्तेमाल करा, या आपने सिल्वर का इस्तेमाल करा, आपने कॉपर का इस्तेमाल करा, आपने कौन सा मटेरियल यूज करा, उस पर मैग्नेटिक इफेक्ट इफेक्ट करता है मैग्नेटिक फील्ड। तो क्वेश्चन, पहले क्वेश्चन को समझो, क्योंकि मोस्टली आप में से वो बच्चे हो जो क्वेश्चन को नहीं समझते, आप लोग आंसर पे ध्यान दे रहे हो, लेकिन मैं कहता हूं पहले क्वेश्चन पे फोकस करो कि आपसे पूछ क्या रहा है। क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि what are the factors affecting magnetic field, magnetic field को इफेक्ट करने वाले कौन-कौन से फैक्टर हैं। तो मैग्नेटिक फील्ड को इफेक्ट करने वाला पहला फैक्टर है करंट, दूसरा फैक्टर है डिस्टेंस फ्रॉम द कंडक्टर, तीसरा फैक्टर है number of coiling and fourth है नेचर ऑफ द मटेरियल। ये चार factor, there are four factor who affect the magnetic field. ये चार फैक्टर हैं बच्चों जो मैग्नेटिक फील्ड को इफेक्ट करते हैं। ठीक है बेटा, चलिए पॉइंट नंबर फाइव पे आते हैं बेटा। What is solenoid, most important question है, मोस्टली एग्जाम में यही आता है, व्हाट इज सोलेनॉइड, कि सोलेनॉइड किसे कहते हैं, व्हाट इज सोलेनॉइड। सोलेनॉइड तो आप क्या समझते हो, मतलब क्वेश्चन के अंदर सोलेनॉइड आना चाहिए। इसका मतलब क्या है, आप एक क्या करो, सिलेंड्रिकल, कोई भी सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट ले लो, सिलेंड्रिकल फॉर्म में होना चाहिए। जैसे मान लो आपका मार्कर है, मार्कर आपने देखा होगा हमारा, पेन आपके पास है, वो भी एक सिलेंड्रिकल फॉर्म में है। कोई भी सिलेंड्रिकल फॉर्म ले लो और उसके ऊपर कॉपर के वायर को लपेट लो, कॉपर के वायर की कॉइलिंग कर लो, उसे बोलते हैं कॉइलिंग ऑफ कॉपर वायर। कोई भी सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट ले लो, उसके ऊपर कॉपर वायर को लपेट लो, ठीक है? A coil of many circular turn, एक कॉइल जिसमें बहुत सारे सर्कुलर टर्न होंगे। Insulated copper wire, copper wire को हमने लपेट लिया, किसके चारों ओर? Closely in a cylindrical form, एक सिलेंडर के ऊपर। तो आपको पता है क्या होगा, जब आप उसमें करंट प्रोवाइड करोगे, जब उसको करंट दोगे तो वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड करेगा और वो मैग्नेटिक फील्ड बनकर एक बार मैग्नेट के रूप में काम करता है। वो जो सोलेनॉइड है वो एक बार मैग्नेट के रूप में काम करता है। बार मैग्नेट क्या होता है? सिंपल मैग्नेट, वो एक मैग्नेट के रूप में काम करता है। तो सर जी इससे क्या होगा, इससे फायदा क्या है? पंखे में बैठे हो ना, उसमें सोलेनॉइड का इस्तेमाल किया गया है। एसी में बैठे हो ना, सोलेनॉइड का इस्तेमाल किया गया है। टीवी देखते हो, सोलेनॉइड का इस्तेमाल किया गया है। लगभग हर एक इलेक्ट्रिक डिवाइस में सोलेनॉइड का इस्तेमाल जरूर किया जाता है ताकि मैग्नेटिक फील्ड को बनाया जा सके। तो इसलिए जानना जरूरी है ना कि सोलेनॉइड होता क्या है। तो सोलेनॉइड में आपको सिंपल क्या करना है, एक सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट लेना है। एक सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट ले लिया, भाई मान लो ये मेरे पे सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट है, इसके ऊपर क्या करते हैं, कॉपर वायर की कॉइलिंग करते हैं, कॉपर वायर की कॉइलिंग करते हैं, कॉपर के तार से इस प्रकार से इस पे कॉइलिंग कर देते हैं, कॉपर वायर की कॉइलिंग कर दी जाती है। अब इसमें करंट जब प्रोवाइड करोगे तो ये मैग्नेट बन जाएगा, इसको हम बार मैग्नेट बोलते हैं। तो ये सोलेनॉइड की डेफिनेशन आपको कहां से कहां तक लिखनी है, यहां से स्टार्ट करोगे और आप यहां पे आंसर खत्म करोगे। ये हमारे सोलेनॉइड की डेफिनेशन होगी। ठीक है बेटा, पॉइंट नंबर सिक्स पे आता है बच्चों, सोलेनॉइड के बाद आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा what is the difference between electromagnet and permanent magnet. बेटा दो प्रकार के मैग्नेट होते हैं, एक होता है इलेक्ट्रोमैग्नेट, एक होता है परमानेंट मैग्नेट। मैं आपको दोनों में थोड़ा सा फर्क बताता हूं। जो घर में हम पंखा यूज कर रहे हैं, टीवी यूज कर रहे हैं, एसी यूज कर रहे हैं, वो सब इलेक्ट्रोमैग्नेट है, वो उन सब में इलेक्ट्रोमैग्नेट का इस्तेमाल होता है। लेकिन घर के अंदर कुछ ऐसे डिवाइस भी हैं जहां हम परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल करते हैं। परमानेंट मैग्नेट एक्चुअली वो होता है जिसमें बार-बार आपको इलेक्ट्रिक करंट ऐड करने की आवश्यकता नहीं है। जैसे घर में रेडियो अगर हो आपके पास, तो रेडियो में परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल करते हैं, रेडियो वगैरह में परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल किया जाता है। तो दो टाइप के मैग्नेट होते हैं, electromagnet and permanent magnet. Electromagnet तभी तक काम करेगा जब तक उसमें करंट होगा, जब भी परमानेंट मैग्नेट में ऐसा नहीं है, एक बार मैग्नेट बना दो काम खत्म आपका। इलेक्ट्रोमैग्नेट बहुत ज्यादा पावरफुल होता है, इसको आप छू नहीं सकते। परमानेंट मैग्नेट को आप छू सकते हो, ये वीक होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेट जो होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट के डायरेक्शन को रिवर्स किया जा सकता है, इसके पोल को बदला जा सकता है, जबकि परमानेंट मैग्नेट के जो पोल है उसको बदला नहीं जा सकता। इलेक्ट्रोमैग्नेट बहुत डेंजरस होता है, परमानेंट मैग्नेट डेंजरस नहीं होता। तो चलिए डिफरेंस पढ़ते हैं, दोनों में क्या डिफरेंस लिखना है। It is a temporary magnet, ये एक टेम्पररी मैग्नेट है। टेम्पररी मैग्नेट मतलब क्या है कि जब तक करंट रहेगा तब तक वो मैग्नेट है, करंट खत्म मैग्नेटिक पावर खत्म। तो इलेक्ट्रोमैग्नेट जो होता है वो एक टेम्पररी मैग्नेट होता है, जबकि परमानेंट मैग्नेट को हम can not be easily demagnetise, इसको हम वापस डीमैग्नेटाइज नहीं कर सकते। एक बार मैग्नेट बन गया, जिंदगी भर वो मैग्नेट ही रहेगा। दोनों फर्क समझ में आ गया। ये टेम्पररी मैग्नेट होता है, जब तक करंट रहेगा तब तक मैग्नेट, करंट बंद, मैग्नेटिक पावर बंद। जबकि इसमें एक बार करंट दे दो ये मैग्नेट बन जाएगा, उसके बाद लाइफ टाइम में मैग्नेट ही रहेगा। सेकंड, इसकी जो स्ट्रेंथ होती है वो वेरी करती है, कम भी हो सकती है ज्यादा हो सकती है, जबकि इसकी स्ट्रेंथ लगभग फिक्स होती है, एक जैसी होती है हर किसी में।
इसके पोल को बदला जा सकता है, रिवर्स किया जा सकता है, पोल को जब चाहे हम बदल सकते हैं, इसके पोल को हम चेंज नहीं कर सकते परमानेंट मैग्नेट के पोल, क्योंकि नाम ही परमानेंट, तो इसके पोल को बदला नहीं जा सकता। जनरली स्ट्रॉन्ग मैग्नेट, इसे स्ट्रॉन्ग मैग्नेट बोलते हैं और इसको वीक मैग्नेट बोलते हैं। तो आपके एग्जाम में डिफरेंस आएगा कि इलेक्ट्रोमैग्नेट और परमानेंट मैग्नेट में क्या डिफरेंस है, what is the difference between electromagnet and permanent magnet. तो आपको याद रखना है बेटा डिफरेंस इलेक्ट्रोमैग्नेट और परमानेंट मैग्नेट के बीच में, ये चार चार डिफरेंस याद कर लोगे, मोर देन इनफ है। ठीक है बेटा, चलिए पॉइंट नंबर सेवन पे आते हैं बच्चों, Fleming left hand rule. Fleming left hand rule, ये Fleming left hand rule teacher समझा समझा के पागल हो गया होगा। इस टाइप के आपके स्कूल में जरूर समझाया होगा, आप, आपके टीचर ने जरूर समझाया होगा, अगर आपने कोचिंग ली होगी तो उन्होंने भी आपको समझाया होगा कि फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल क्या होता है। फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल में क्या कहते हैं कि हम अपने लेफ्ट हैंड के, अपने लेफ्ट हैंड, नाम ही ना लेफ्ट हैंड, तो अपने लेफ्ट हैंड के तीन फिंगर को फैला दो, अपने लेफ्ट हैंड के तीन फिंगर को फैला दो। कौन कौन से फिंगर? एक आपका होगा थंब, जैसा आपको दिखाई दे रहा है, ये इसे बोलते हैं थंब, ये होगा फोर फिंगर और ये हो गया मिडिल फिंगर। तीन फिंगर को एक दूसरे को फैला दो, ठीक है, और ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर होना चाहिए। पहला पॉइंट यही है, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल में हमें दो पॉइंट पढ़ना है, एक पॉइंट में नहीं पढ़ेंगे हम, दो पॉइंट में से कन्वर्ट कर देंगे। पहला रूल क्या कहता है कि आप अपने लेफ्ट हैंड के थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर को एक दूसरे के परपेंडिकुलर फैला दो। पहला बात समझ में आ गई? तो देखो पहला पॉइंट यही है, stretch the thumb, forefinger and middle finger of your left hand such that they are mutually perpendicular. ये हो गया पहला पॉइंट, यही तो मैंने बोला था, मैं बोलता हूं तो समझ में नहीं आता। अब ये देखो यही लिखा हुआ ना सेम, कि भाई थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर को एक दूसरे के परपेंडिकुलर फैला दो। यही मैं आपसे तब से बोल रहा हूं कि थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर को एक दूसरे के परपेंडिकुलर फैला दो। फैला दिया सर जी। अब, अब, अब आप एक एक को नाम याद करो। जो थंब होगा, थंब वो फोर्स को, इलेक्ट्रिक करंट के फोर्स को रिप्रेजेंट करेगा। जो आपका फोर फिंगर होगा वो मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करेगा, और जो आपका मिडिल फिंगर होगा वो आपके करंट को रिप्रेजेंट करेगा। आपको डायग्राम ये नहीं बनाना, डायग्राम आपको सिंपल ये वाला बनाना है, ये डायग्राम बनाना है आपको सिंपल सा, ये इतना हार्ड बनाने की जरूरत नहीं है लेफ्ट, लेफ्ट हैंड रूल में। तो दो पॉइंट हो गए ना। पहला पॉइंट हमने क्या समझा कि हम अपने लेफ्ट हैंड के thumb, forefinger, middle finger को एक दूसरे के परपेंडिकुलर फैलाएंगे, तो ऐसा क्या होगा, थंब रिप्रेजेंट करेगा फोर या motion of conductor, motion of conductor को। फोर फिंगर क्या रिप्रेजेंट करेगा, magnetic field of the conductor को। मिडिल फिंगर क्या रिप्रेजेंट करेगा, तो करंट ऑफ द कंडक्टर को। देखो यही चीज अगर आपने ये याद कर लिया तो यही चीज लिखना है। देखो ना, इफ फोर फिंगर, जो फोर फिंगर है, ये फोर फिंगर है, point the direction of the magnetic field, कि वो मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करेगा, करंट मैग्नेटिक फील्ड को। तो मिडिल फिंगर जो है करंट को रिप्रेजेंट करेगा, देखो करंट को रिप्रेजेंट करेगा, मिडिल फिंगर करंट को रिप्रेजेंट करेगा। तो थंब क्या रिप्रेजेंट करेगा, तो थंब रिप्रेजेंट करेगा मोशन। देखो मोशन और फोर्स, यही चीज तो बोल रहा है भाई। तो जिसने डायग्राम समझ लिया उसको तो दो पॉइंट अपने आप मिल गए, क्लियर हो गया दो पॉइंट। दो पॉइंट समझ में आ गया बेटा, इसे दो पॉइंट में कन्वर्ट कर लेना, जल्दी याद हो जाएगा। पहला पॉइंट हमने क्या पढ़ा, पहला पॉइंट हमने पढ़ा कि हम अपने लेफ्ट हैंड के तीन फिंगर को एक दूसरे के परपेंडिकुलर फैलाएंगे।
थंब को, फोर फिंगर को और मिडिल फिंगर को एक दूसरे के परपेंडिकुलर फैलाएँगे। तो जो थंब होगा वो मोशन ऑफ द कंडक्टर को रिप्रेजेंट करेगा, fore finger magnetic field of the conductor represent करेगा और मिडिल फिंगर करंट को रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है बेटा, आगे बढ़ जाए। चलिए पॉइंट नंबर एट पे आते हैं बेटा, इलेक्ट्रिक मोटर। इलेक्ट्रिक मोटर क्या होता है? व्हाट इज इलेक्ट्रिक मोटर? बड़ा सिंपल सी डेफिनेशन है। अच्छा बताओ, हम सबके घर में मोटर है, तुरंत मोटर स्टार्ट कर देते हैं। पानी कम हो गया, मम्मी मोटर स्टार्ट कर दो, पानी खत्म हो गया, तुरंत स्टार्ट करते हो। तो आपका हक नहीं बनता जानने का कि मोटर होता क्या है? कायदे से आपका हक बनता है ना कि आप मोटर को जानो कि मोटर क्या होता है। तो चलिए मोटर समझिए। अब motor is a device, motor एक ऐसा डिवाइस होता है which convert electrical energy into mechanical energy. Motor वो डिवाइस होता है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। बस इतना याद करना है आपको, ठीक है। क्या होता है बेटा मोटर? मोटर वो डिवाइस होता है बच्चों, मोटर उस डिवाइस को कहते हैं जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। बस इतना याद रखना है, it convert the electrical energy into mechanical energy. अब आपको पता है इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है? तो पंखे में होता है, वॉशिंग मशीन में होता है, रेफ्रिजरेटर में होता है, मिक्सर में होता है, ग्राइंडर में होता है, बहुत सारे जो आपके आसपास दिख रहे हैं, आपके घर में बहुत सारे ऐसे अप्लायंसेस होंगे, आपके घर में ऐसे अप्लायंसेस हैं ना बहुत सारे, इन सब में हम इलेक्ट्रिक मोटर का इस्तेमाल करते हैं। तो आपको याद रखे वो बेटा इलेक्ट्रिक मोटर क्या होता है। इलेक्ट्रिक मोटर ये इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। अच्छा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रिक मोटर, कि इलेक्ट्रिक मोटर का प्रिंसिपल क्या है। What is the principle of electric motor? आप मोस्टली देखोगे यही एग्जाम आता है, मोस्टली यही एग्जाम में पूछ लेते हैं, what is the principle of electric motor, electric motor का क्या प्रिंसिपल है। तो इलेक्ट्रिक मोटर का प्रिंसिपल आपसे पूछा जाएगा। तो electric motor utilize the magnetic current effect of current. Electric motor क्या यूज करता है? तो magnetic effect of electric current को यूज करता है। It work on the principle, ये इस प्रिंसिपल पे काम करता है कि when the rectangular coil is place in a magnetic field, कि जब हम मैग्नेटिक फील्ड के अंदर किसी कॉइल को रखेंगे, जब हम मैग्नेटिक फील्ड के अंदर किसी कॉइल को रखेंगे एंड करंट इज पास और करंट प्रोवाइड करेंगे, तो उससे क्या होगा, जो कॉइल होगा वो रोटेट होने लगेगा और बहुत तेजी से रोटेट होगा। इसे तो सारे मोटर आपको दिखाई देते हैं गोल गोल घूमता हुआ, क्योंकि कॉइल लगातार रोटेट होता रहता है। तो आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि what is the principle of electric motor, कि इलेक्ट्रिक मोटर का क्या प्रिंसिपल है। तो आप याद रखना, इलेक्ट्रिक मोटर जो होता है वो मैग्नेटिक फील्ड का ऑफ करंट का इस्तेमाल करता है। ये इस प्रिंसिपल पे काम करता है कि जब एक रेक्टेंगुलर कॉइल को मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखा जाता है, जब एक रेक्टेंगुलर कॉइल को मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखा जाता है तो और करंट पास की जाती है, तो वो जो कॉइल है वो लगातार रोटेट होने लगता है, घूमने लगता है। तो इस प्रिंसिपल पर काम करता है आपका इलेक्ट्रिक मोटर। ठीक है बच्चों, तो ये प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रिक मोटर है जिसे आप फेयर कॉपी में नोट कर लेना। नोट करोगे तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है। नोट नहीं करोगे तो आपको दिक्कत आएगी भविष्य में। पॉइंट नंबर टेन पढ़ेंगे, व्हाट इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि व्हाट इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, कि electric magnetic electric electromagnetic induction क्या होती है।
तो डेफिनेशन क्या है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की? When a conductor is place in a magnetic field, मान लो ये मैग्नेटिक फील्ड है, क्या है ये? मैग्नेटिक फील्ड है, और आपने इसके बीच में कंडक्टर रख दिया। ध्यान से सुनना, मैग्नेटिक फील्ड के बीच में आपने कंडक्टर रख दिया, कंडक्टर मतलब तार रख दिया, ठीक है। Some current is induce in it, और जैसे हम कुछ करंट इसके अंदर इंड्यूस करेंगे, जैसे हम कुछ करंट अगर इसके अंदर इंड्यूस करेंगे, such current is called induce current, उस करंट को हम इंड्यूस करंट बोलते हैं। अच्छा एक बात और याद रखना, कई बार इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन नहीं लिखा हुआ आएगा, उसकी जगह इंड्यूस करंट लिखा हुआ आएगा। याद रखना बेटा, बार बार बोल रहा हूँ बात। कई बार एग्जाम में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन लिखा हुआ नहीं आता, उसकी जगह इंड्यूस करंट लिखा आता है कि व्हाट इज इंड्यूस करंट, तो दोनों का मतलब एक ही है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन या तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन या फिर इंड्यूस करंट, दोनों में से कुछ भी पूछ सकता है, दोनों का मतलब एक ही है। तो क्या पढ़ा हमने कि किस, ये क्या था? ये था मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड के अंदर हमने क्या रखा? कंडक्टर रखा, और हमने थोड़ा सा करंट इसके अंदर पास करा, कंडक्टर में थोड़ा सा करंट पास करा। Such current is called induce current, इसको बोलते हैं induce current. And phenomena is called electromagnetic induction, इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। आप अच्छा ये बताओ, बाइक चलाते हो? बाइक आती है आपको चलानी? कभी सेल्फ मारा आपने बाइक में? तो जब सेल्फ मारते हो क्या है, हम बैटरी के द्वारा थोड़ा सा करंट देते हैं इसके अंदर, जैसे ही थोड़ा करंट देते हैं ये क्या होता है, इसमें पूरे में करंट आती है, बाइक में पूरे में करंट आ जाती है, बाइक चलना स्टार्ट हो जाता है ना, तो वो इंड्यूस करंट है, क्यों आपने उसमें करंट दिया। चलो आप किक से स्टार्ट करते हो, तो किक में भी तो आप यही करो, किक जब मारते हो तो हल्का सा उसमें करंट देते हो आप। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन होता है कि जब मैग्नेटिक फील्ड के अंदर हम कंडक्टर रखते हैं, मैग्नेटिक फील्ड के अंदर जब हम मैग्नेटिक फील्ड के अंदर कंडक्टर रखते हैं और करंट पास करते हैं, तो जैसे हम करंट पास करेंगे तो इसको बोलेंगे इंड्यूस करंट। क्या बोलेंगे? इंड्यूस करंट। और ये इंड्यूस करंट हेल्प करेगा, ये इंड्यूस करंट हेल्प करेगा उस डिवाइस को चलाने के लिए। तो एग्जाम में आपसे पूछा जाए व्हाट इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन या पूछा जाए व्हाट इज इंड्यूस करंट, तो दोनों का डेफिनेशन एक ही होगी बेटा। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं बेटा, नेक्स्ट पॉइंट, अगला पॉइंट करते हैं कि अगला पॉइंट क्या इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट पॉइंट है बेटा फ्लेमिंग राइट हैंड रूल, वो था लेफ्ट हैंड रूल, अब पढ़ेंगे राइट हैंड रूल, दोनों में ज्यादा फर्क ही नहीं है। फिर से दो ही पॉइंट है, फिर से दो ही पॉइंट है। पहला पॉइंट क्या बोलोगे? अब इस बार राइट हैंड की बात हो रही है तो फिर से पहला पॉइंट सेम है। देखो पहला पॉइंट सेम है, क्या पॉइंट है कि हम अपने राइट हैंड के, उसमें क्या बोला था हमने अपने लेफ्ट हैंड के, इसमें क्या बोल लो हम अपने राइट हैंड के, तीन फिंगर सेम है। अगर हम अपने राइट हैंड के थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर, भाई तीन फिंगर के नाम तो याद कर लो कम से कम। इस फिंगर को क्या बोलते हैं? थंब बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? फोर फिंगर बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? मिडिल फिंगर बोलते हैं। ये तो नॉर्मली हमें पता होना चाहिए, साइंस छोड़ो, साइंस छोड़ो, नॉर्मली हमें जीवन में पता होना चाहिए ना इन फिंगर के नाम क्या है। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं थंब। इसको क्या बोलते हैं? अ, अ, आपका फोर फिंगर, ये मिडिल फिंगर, एक होता है रिंग फिंगर, रिंग फिंगर वगैरह, आपको पता होना चाहिए पांचों, पांचों फिंगर के नाम। तो हमें तो तीन फिंगर से मतलब है अभी। तो अगर हम थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर को एक दूसरे के परपेंडिकुलर फैला दें, पहला पॉइंट यही है, देखो पहला पॉइंट आपका यही रहेगा।
होल्ड द थंब, थंब को, फोर फिंगर को और मिडिल फिंगर को अपने राइट हैंड को राइट एंगल पर परपेंडिकुलर फैला दो। ऐसा करने पर, ऐसा अगर करोगे तो क्या होगा? ऐसा करने पर जो थंब है वो मूवमेंट ऑफ कंडक्टर को रिप्रेजेंट करेगा। ऐसा करने पर जो थंब है वो मूवमेंट ऑफ कंडक्टर को रिप्रेजेंट करेगा। जो फोर फिंगर है वो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ कंडक्टर को रिप्रेजेंट करेगा, और जो मिडिल फिंगर है वो करंट को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये आपको याद रखना है दो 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 पॉइंट, ठीक है बेटा। तो सेकंड पॉइंट देखो यही लिखा हुआ है, इफ द फोर फिंगर, जो फोर फिंगर है वो डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड को, मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन को दिखाएगा। जो थंब है वो आपके direction of motion of conductor को दिखाएगा, और जो आपका लास्ट बच गया मिडिल फिंगर वो करंट को रिप्रेजेंट करेगा। तो दो पॉइंट हो गए ना, बिल्कुल सेम पॉइंट ही तो है, बिल्कुल सेम पॉइंट है। Right hand rule left hand rule दोनों सेम जैसे हैं। उसमें भी यही पढ़ा था आपने कि आपने लेफ्ट हैंड के thumb, fore finger, middle finger को एक दूसरे के परपेंडिकुलर फैलाओ। इसमें भी यही पढ़ रहे हो आप कि अपने राइट हैंड के थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर को एक दूसरे के परपेंडिकुलर फैलाओ। फैलाओगे तो थंब क्या रिप्रेजेंट करेगा? मूवमेंट ऑफ कंडक्टर को। फोर फिंगर क्या रिप्रेजेंट करेगा? मैग्नेटिक फील्ड ऑफ कंडक्टर को। और मिडिल फिंगर क्या रिप्रेजेंट करेगा? तो करंट ऑफ द कंडक्टर को। मैं कहता हूं अगर डायग्राम आपने आंखों में सही से बसा लिया आपने नागिन की तरह, अगर डायग्राम को आपने बसा लिया तो मुझे लगता है आप अपना अपना आप लिख लोगे दो पॉइंट। फर्स्ट पॉइंट तो वही है परपेंडिकुलर वाला, और सेकंड पॉइंट उसका आंसर बताओगे, ठीक है बेटा। इसे बोलते हैं Fleming right hand rule. Now आगे बढ़ते हैं बच्चों, इलेक्ट्रिक जनरेटर। इलेक्ट्रिक जनरेटर क्या होता है? शादी ब्याह में आपको पता है जनरेटर का इस्तेमाल करते हैं। हम भी आजकल अपने घरों में जनरेटर बैटरी का इस्तेमाल करते हो ना हम लोग, जनरेटर का हम इस्तेमाल करते हैं घरों में। तो जनरेटर क्या होता है? The electric generator is a machine, ये एक मशीन है जो करंट, जो क्या पास करता है? करंट बनाता है। कैसे करंट बनाता है? The electric generator convert mechanical energy, ये मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है किसमें? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है। आप चाहो तो फर्स्ट पॉइंट छोड़ सकते हो, आप केवल यहां से याद कर सकते हो, ये सबसे अच्छा डेफिनेशन है, यहां से यहां पे खत्म कर दो। इलेक्ट्रिक जनरेटर एक ऐसा डिवाइस होता है जो मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। ये ऐसा डिवाइस है जो मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है किसमें? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ये इसकी डेफिनेशन है, ठीक है बेटा। नेक्स्ट पॉइंट पढ़ेंगे। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या है बेटा? नेक्स्ट पॉइंट पढ़ेंगे बेटा प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रिक जनरेटर। जैसा आपने पढ़ा था ना कि इलेक्ट्रिक मोटर का क्या प्रिंसिपल होता है, ऐसे हमें पढ़ना पड़ेगा कि इलेक्ट्रिक जनरेटर का क्या प्रिंसिपल होता है। तो इलेक्ट्रिक जनरेटर का प्रिंसिपल वही होता है जो आपने पढ़ा था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अभी पढ़ा था ना आपने, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पढ़ा था कि किसी कंडक्टर के बीच में, किसी मतलब मैग्नेटिक फील्ड के बीच में अगर हम कंडक्टर को डाल दें, ये रूल पढ़ा था ना आपने, यही इलेक्ट्रिक जनरेटर का प्रिंसिपल भी होता है। तो अगर आपके एग्जाम में आए कि what is the principle of electric generator, कि भाई इलेक्ट्रिक जनरेटर का प्रिंसिपल बताओ, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप आंसर देना कि एसी जनरेटर, इलेक्ट्रिक जनरेटर जो होता है, एसी जनरेटर डीसी जनरेटर ही पढ़ोगे आप। जो इलेक्ट्रिक जनरेटर होता है, इलेक्ट्रिक जो जितने भी इलेक्ट्रिक जनरेटर होंगे, वो मैकेनिकल एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं। क्या करने के लिए? टू रोटेट कंडक्टर, कंडक्टर को रोटेट करने के लिए in a magnetic field, magnetic field के अंदर, टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी, ताकि वो इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर सके। जितने भी आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि what is the principle of electric generator, भाई इलेक्ट्रिक जनरेटर का प्रिंसिपल बताओ, तो आपको बताना है कि in a electric generator, electric generator के अंदर मैकेनिकल एनर्जी का इस्तेमाल होता है। इलेक्ट्रिक जनरेटर के अंदर किसका इस्तेमाल होता है? मैकेनिकल एनर्जी का इस्तेमाल होता है to rotate a conductor, conductor को रोटेट करने के लिए एक मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, ताकि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सके। तो इलेक्ट्रिक जनरेटर जो प्रिंसिपल यूज करता है उस प्रिंसिपल का नाम क्या है? उसका नाम है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। याद रखोगे, बस इतना यहां तक लिखना आपको आंसर कि इलेक्ट्रिक जनरेटर जो प्रिंसिपल यूज करता है बेटा, उस प्रिंसिपल का नाम क्या है? उस प्रिंसिपल का नाम है बच्चों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। तो इलेक्ट्रिक जनरेटर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के प्रिंसिपल पे काम करता है। तो प्रिंसिपल इलेक्ट्रिक जनरेटर समझ लोगे बेटा कि इलेक्ट्रिक जनरेटर जितने भी होते हैं वो सब मैकेनिकल एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं किसी चीज को रोटेट करने के लिए, एक ताकि वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकें, और इलेक्ट्रिक जनरेटर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के प्रिंसिपल पे काम करता है। चलिए 14 पॉइंट पे आते हैं बेटा। 14 पॉइंट क्या होगा? तो 14 पॉइंट आपको याद रखना है बेटा डीसी जनरेटर। देखो दो टाइप के जनरेटर होता है, एक होता है एसी जनरेटर और एक होता है डीसी जनरेटर। तो पहले आप डीसी जनरेटर के बारे में पढ़ लो, फिर मैं आपको एसी जनरेटर भी समझाऊंगा। डीसी जनरेटर, डीसी का मतलब है डायरेक्ट करंट। क्या नाम है? Direct current, direct current, direct current, यानी ऐसा करंट जिसमें डायरेक्शन चेंज नहीं होता, ऐसा करंट जिसमें डायरेक्शन चेंज नहीं होता उसे हम डायरेक्ट करंट बोलते हैं। तो इट इज अ डिवाइस, ये डिवाइस ऐसा होता है विच कन्वर्ट मैकेनिकल एनर्जी, ये मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है किसमें? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ये तो सिंपल डेफिनेशन हो गई, ये तो सिंपल डेफिनेशन हो गई। लेकिन आपको अगर और अच्छे से लिखना है तो आप एसी समझ लो, एसी का उल्टा कर देना। अब एसी क्या होता है? अल्टरनेट करंट, इसमें डायरेक्शन चेंज होता है। The current which reverse its direction, आ गया ना, विच रिवर्स इट्स डायरेक्शन, जो अपने डायरेक्शन को चेंज करता है उसे हम एसी बोलते हैं। और डीसी में क्या लिखोगे? डीसी में अगर आप चाहो तो ये ना लिख के ये वाली डेफिनेशन लिख के आप खुद बना सकते हो। क्या डेफिनेशन बनाओगे डीसी के बारे में? The current which does not, यहां क्या आएगा? यहां बीच में ऐड करना डज नॉट, डू नॉट, यहां बीच में डू नॉट ऐड कर देना बेटा, ठीक है। The current which do not reverse its direction उसे बोलते हैं डीसी। तो एसी और डीसी में फर्क समझ में आ गया। एसी कौन होता है? जो अपने डायरेक्शन को चेंज करता है, इसलिए नाम पड़ा ना अल्टरनेट करंट, अल्टरनेट मतलब बदलना। तो एसी वो होता है जो अपने डायरेक्शन को चेंज करता है और डीसी वो होता है जो अपने डायरेक्शन को चेंज नहीं करता। एसी और डीसी में फर्क समझ में आ गया बेटा। दो प्रकार के करंट होता है बेटा, एक को बोलते हैं डायरेक्ट करंट, एक होता है अल्टरनेट करंट। डायरेक्ट करंट जिसके अंदर डायरेक्शन चेंज नहीं होता और अल्टरनेट करंट एसी जिसके अंदर डायरेक्शन चेंज होता है। अच्छा मैं आपको सबसे बेस्ट एग्जांपल लेके बताता हूँ, ठीक है, आपको समझ में आ जाएगा। आपके घर में पंखा है ना, फैन है ना, फैन जो यूज करता है वो एसी यूज करता है, एसी करंट यूज करता है। मोबाइल है आपके पास, आपके हाथ में मोबाइल है जिससे आप पढ़ रहे हो, वो डायरेक्ट करंट है, वो डायरेक्ट करंट है। तो एसी और डीसी में यही फर्क है। डीसी को हम स्टोर कर सकते हैं, इकट्ठा कर सकते हैं, बैटरी के अंदर इकट्ठा कर लिया, अब देखो आप इजीली मोबाइल से कहीं भी बैठ के पढ़ पा रहे हो। तो डीसी और एसी में यही फर्क है। डीसी होता है डायरेक्ट करंट, उसमें डायरेक्शन चेंज नहीं होता, जबकि एसी में डायरेक्शन बार बार चेंज होता है। ठीक है, दोनों की डेफिनेशन फ़र्क समझ में आ गया। अब एक दोनों का पहले एडवांटेज समझो, इसमें 16 पॉइंट में आपको बहुत सारी चीजें समझ में आ जाएगी। एसी का क्या एडवांटेज है, मतलब एसी जो हम बात करें, पंखे, टीवी, एसी, ये सभी जो चलता है वो एसी करंट से चलता है। तो एसी करंट का क्या फायदा है? AC current can be transmitted over long distance. बेटा जो एसी होता है ना अल्टरनेट करंट, उसे हम दूर तक भेज सकते हैं विदाउट लॉस ऑफ एनर्जी, बिना लॉस ऑफ एनर्जी के। आपको पता है दिल्ली, जैसे हम दिल्ली में हम, हम लोग रहते हैं तो हम लोग अब क्या करते हैं, करंट खरीद लेते हैं। कहाँ से खरीदते हैं? कभी पंजाब से खरीदते हैं, कभी यूपी से भी खरीद लेते हैं, अलग अलग स्टेट से हम लोग करंट खरीदते हैं। तो वहाँ से ट्रेवल करते हुए आपके घर तक करंट पहुँच रहा है। तो AC can be transmitted over long distance, AC को दूर तक भेजा जा सकता है, जबकि डीसी को दूर तक भेजा नहीं जा सकता। लेकिन इसका डिसएडवांटेज भी है। एसी का डिसएडवांटेज क्या है कि एसी को आप स्टोर नहीं कर सकते, इकट्ठा नहीं कर सकते। एसी कैन नॉट बी स्टोर्ड, आप एसी को इकट्ठा नहीं कर सकते। तो आप कहोगे सर जी इकट्ठा नहीं कर सकते, बैटरी में तो इकट्ठा कर लेते हैं, तो वो बैटरी डीसी बन गया, यानी आप एसी को डीसी में तो कन्वर्ट कर सकते हो, एसी को डीसी में कन्वर्ट करके इकट्ठा कर सकते हो, लेकिन एसी को, एक्चुअल एसी को आप इकट्ठा नहीं कर सकते। हाँ, एसी को डीसी में कन्वर्ट करके आप स्टोर कर सकते हो। तो एसी का एडवांटेज क्या है? एसी का एडवांटेज यह है कि उसको दूर तक भेजा जा सकता है और उसमें लॉस ऑफ एनर्जी भी कम होती है। और डिसएडवांटेज क्या है कि इसको हम स्टोर नहीं कर सकते। अब डीसी का देखो, डीसी के बारे में समझो कि डीसी के क्या-क्या फायदे हैं। पहला फायदा कि डायरेक्ट करंट जो, डायरेक्ट करंट जो होता है इसमें does not reverse it direction, ये डायरेक्शन को अपना रिवर्स नहीं करता, बदलता नहीं है। डीसी को हम स्टोर कर सकते हैं, देखो ना मोबाइल की बैटरी में इकट्ठा कर रखा हमने। लॉस ऑफ एनर्जी ज्यादा होती है इसमें, लॉस ऑफ एनर्जी ज्यादा होती है, लॉस ऑफ एनर्जी ज्यादा होती है। डीसी हम कहाँ इकट्ठा कर सकते हैं? तो सेल में इकट्ठा कर सकते हैं, बैटरी में इकट्ठा कर सकते हैं, स्टोरेज सेल में इकट्ठा कर सकते हैं। तो डीसी को हम कई जगह इकट्ठा कर सकते हैं, लेकिन एसी को इकट्ठा नहीं कर सकते। तो ये कंप्लीट 16 पॉइंट है। क्यों? अगर मान लो आपसे देखो इसमें कई सारे पॉइंट कवर हो जाते हैं। अगर आपसे पूछे एडवांटेज ऑफ एसी तो केवल ये वाला पॉइंट आएगा। अगर आपसे पूछे डिसएडवांटेज ऑफ एसी तो केवल ये वाला पॉइंट आएगा। अगर आपसे पूछे डायरेक्ट करंट के एडवांटेज डिसएडवांटेज तो केवल ये वाला पॉइंट आएगा। लेकिन अगर आपसे पूछे एसी और डीसी में डिफरेंस बताओ, ध्यान से देखो एग्जाम में आता है, क्या आता है कि एसी और डीसी में डिफरेंस बताओ। एक तरफ एसी लिख दो, एक तरफ डीसी लिख दो। देखो मैं आपको डिफरेंस बताता हूं, आप खुद भी याद कर सकते हो। एक तरफ मैंने क्या लिख दिया, एक तरफ मैंने लिख दिया एसी, ये हो गया आपका एसी, ठीक है, और एक तरफ लिख दिया डीसी, डायरेक्ट करंट। तो आपसे पूछेगा भैया एसी और डीसी में डिफरेंस क्या है, तो देखो डिफरेंस बताता हूं दोनों का one by one. AC can be transmitted over long distance, पहला पॉइंट हो गया। एसी को दूर तक भेजा सकता है, डीसी को दूर तक नहीं भेजा सकता, पहला point. Without much loss of energy, इसमें लॉस ऑफ एनर्जी कम होती है, लॉस ऑफ एनर्जी कम होती है, इसमें लॉस ऑफ एनर्जी ज्यादा होती है, लॉस ऑफ एनर्जी ज्यादा होती है। दो डिफरेंस समझ में आ गया। एसी को हम दूर तक भेज सकते हैं, डीसी को दूर तक नहीं भेज सकते। एसी में लॉस ऑफ एनर्जी कम होती है, डीसी में लॉस ऑफ एनर्जी ज्यादा होती है। एसी में डायरेक्शन चेंज होता है, एसी में डायरेक्शन चेंज होता है, डीसी में कोई डायरेक्शन चेंज नहीं होता। तीन डिफरेंस हो गए, तीन डिफरेंस हो गए। एसी को आप स्टोर नहीं कर सकते, इट कैन नॉट बी स्टोर्ड, जबकि ये स्टोर किया जा सकता है। देखो चार डिफरेंस हो गए, चार डिफरेंस बहुत है। दोबारा बता दूं एक बार एसी और डीसी में डिफरेंस, दोबारा देख लो।
एसी को दूर तक भेजा जा सकता है, डीसी को दूर तक नहीं भेजा जा सकता। एसी में लॉस ऑफ़ एनर्जी कम होता है, डीसी में लॉस ऑफ़ एनर्जी ज़्यादा होता है। एसी को हम स्टोर, एसी को स्टोर नहीं कर सकते, डीसी को हम स्टोर कर सकते हैं। एसी में डायरेक्शन चेंज होता है, एसी में डायरेक्शन चेंज होता है, डीसी के अंदर कोई डायरेक्शन चेंज नहीं होता। चार डिफरेंस बहुत है, तो ये चार डिफरेंस आपको यहीं से मिलेगा, ठीक है बेटा। एक और डिफरेंस लिख सकते हो कि एसी को डीसी में कन्वर्ट किया जा सकता है, AC can be converted into DC, लेकिन डीसी को डीसी को वापस एसी में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता। AC can be converted into DC but DC can not be converted into AC. तो मेरे हिसाब से पाँच डिफरेंस बहुत ज्यादा इनफ है। अगर आप वीडियो को थोड़ा सा पीछे रिमाइंड करके देखोगे तो आप चाहो तो कॉपी में पाँच डिफरेंस लिख भी सकते हो जो मैंने आपको बताया, ठीक है बेटा। नेक्स्ट पॉइंट है 17 पॉइंट आ गया डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट, कि हमारे घरों में जो डोमेस्टिक, डोमेस्टिक मतलब क्या होता है, घर के अंदर, हमारे घर के अंदर इलेक्ट्रिक सर्किट कैसे लगाया जाता है। तो हमारे घरों में जो इलेक्ट्रिक सर्किट लगाते हैं उसमें तीन टाइप के वायर होते हैं। There are three kinds of wire, तीन प्रकार के वायर यूज होते हैं बेटा, तीन प्रकार के तार यूज होते हैं। एक होता है लाइव वायर, एक होता है न्यूट्रल वायर और एक होता है अर्थ वायर। याद रखोगे, हमारे घरों के अंदर डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट के अंदर तीन टाइप के वायर होते हैं। There are three type of, three types of wire, तीन टाइप के वायर का इस्तेमाल होता है। एक होता है लाइव वायर, एक होता है न्यूट्रल वायर, एक होता है लाइव वायर, अर्थ वायर। जो लाइव वायर होता है वो पॉजिटिव होता है, जो न्यूट्रल वायर होता है वो नेगेटिव होता है, और जो ग्रीन वायर होता है वो, वो न्यूट्रल होता है। तो जो लाइव वायर होगा वो रेड कलर का होगा, जो लाल कलर का तार होगा वो लाइव वायर होगा। न्यूट्रल वायर जो होगा वो ब्लैक कलर का होगा। अगर ब्लैक कलर का दिख रहा है ना आपको, ब्लैक कोटिंग है उसके ऊपर, ब्लैक इंसुलेटेड कवर है, तो वो न्यूट्रल वायर है। और अर्थ वायर जो होता है वो ग्रीन कलर का होता है। तो एक चीज तो आपको याद होना चाहिए सबसे पहला, क्या, कि हमारे घरों में जो डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट है ना, घरों के अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी आ रही है उसके अंदर तीन प्रकार के वायर यूज होते हैं, live wire, neutral wire, earth wire. Live wire red colour का होता है, न्यूट्रल वायर ब्लैक कलर का होता है और अर्थ वायर ग्रीन कलर का होता है। और जितने भी हमारे घरों में इलेक्ट्रिक डिवाइसेस चलती है उनका पता है आपका पोटेंशियल डिफरेंस कितना होता है, तो 220 वोल्ट। सभी 220 वोल्ट पे चलते हैं, आइडियल होता है 220 वोल्ट, इसी वोल्ट पे चलाए जाते हैं सारे। The potential difference between live wire and neutral wire in India, Bharat में लाइव वायर और और न्यूट्रल वायर के बीच जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो कितना होता है, 220 वोल्ट का होता है। इसलिए नॉर्मली जो हम फैन खरीदते हैं, एसी खरीदते हैं, ये सब 220 वोल्ट पे ही आइडियली चलते हैं। अब ये घर तक हमारे इलेक्ट्रिसिटी कैसे पहुँचता है, इस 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 डायग्राम को आपको बनाना है। सबसे पहले करंट कहाँ आता है, पोल। पोल से कहाँ आता है, मेन सप्लाई में। पोल से, पोल लगाना आपकी गली में पोल लगा हुआ है, वहाँ से आता है मेन सप्लाई में। मेन सप्लाई में आता है, आपने देखा होगा पोल के ऊपर डब्बे लगे होते हैं बड़े बड़े पीले कलर के, मेन सप्लाई में आता है। मेन सप्लाई से फ्यूज में आता है, आपके घरों में आ जाता है। जो येलो कलर का वायर लगा होगा आप देखना, आज जाके चेक करना। पहले पोल, पोल पे डब्बा लगा हुआ, मेन सप्लाई, मेन सप्लाई से फ्यूज में आ गया, आपके घर के अंदर जो फ्यूज लगा वहाँ आ गया। फ्यूज से आपके इलेक्ट्रिक मीटर में जाएगा, जो आपके घर में मीटर लगा रखा है गवर्नमेंट ने, वो मीटर में जाएगा। मीटर से डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स में जाएगा, अलग अलग बॉक्स में पहुँच जाएगा। बॉक्स मतलब जो हम लगाते हैं ना स्विच वगैरह लगाते हैं, उस बॉक्स में पहुँच जाएगा और वहाँ से अलग अलग सर्किट में पहुँच जाएगा, पंखे में, टीवी में, बल्ब में। बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। आप चाहो तो ये डायग्राम भी बना सकते हो, क्योंकि अगर एग्जाम में आता है ना डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सप्लाई, तो ये पूरा डायग्राम बनाना पड़ता है, ठीक है बेटा। तो ये डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट डायग्राम है ये।
तो एक बार दोबारा समझाता हूँ, अगर आपके एग्जाम में आए क्या आएगा, डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है, तो ये पूरा आपको लिखना है। पहले बताओगे तीन टाइप के वायर होते हैं, live wire, neutral wire, earth wire. Live wire red colour का, न्यूट्रल वायर ब्लैक कलर का, अर्थ वायर ग्रीन कलर का। पोटेंशियल डिफरेंस 220 वोल्ट का होता है। पहले पोल में आता है, उसके बाद मेन सप्लाई में, फिर फ्यूज में, फिर मीटर में, फिर डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स में, उसके बाद सर्किट में पहुँच जाता है। तो ये हमारा कंप्लीट जो होगा बेटा वो होगा डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट। ठीक है बच्चों, चलिए 18 पॉइंट पे आते हैं। अर्थ वायर, अर्थ वायर क्या करता है, अभी मैंने आपको बताया था ग्रीन कलर का होता है। क्या करता है ये, बाई चांस कभी इलेक्ट्रिक करंट ज्यादा आ जाए, अगर कभी इलेक्ट्रिक करंट ज्यादा आ जाए तो वो अर्थ वायर क्या करता है, वो अधिक इलेक्ट्रिक करंट को जमीन के नीचे भेज देता है और हमारे डिवाइसेस को शॉक से बचा लेता है, इलेक्ट्रिक शॉक से, इलेक्ट्रिक लीकेज से बचा लेता है, हमारे अप्लायंसेस को बचा लेता है ये। तो अर्थ वायर के अंदर में क्या लिखोगे, प्रोटेक्ट अस, ये हमें प्रोटेक्ट करता है इलेक्ट्रिक शॉक से in case of leakage of current. अगर कहीं करंट लीक हो रहा हो ना, अगर कहीं पर करंट लीक हो रहा हो तो ये हमें शॉक से बचा लेता है, specially in metallic body appliances, खासकर जो मेटल से बने होते हैं चीजें होती हैं उनमें। It provide a low resistance, ये लो रेसिस्टेंस प्रोवाइड करता है ताकि हमें करंट नहीं लगे in case of leakage of current. जब करंट लीक होगा, जब करंट लीक होगा ना तो आपको महसूस तो होगा कि आपको करंट लग रहा है, लेकिन आपको ज्यादा करंट नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि अर्थ वायर में ये सिस्टम है कि ये प्रोटेक्ट कर सकता है हमें, किससे, इलेक्ट्रिक शॉक से। अगर कहीं करंट लीक हो रहा हो ना तो ये इलेक्ट्रिक शॉक से हमें बचाता है अर्थ वायर, जो ग्रीन कलर का होता है। शॉर्ट सर्किट क्या होता है, नेक्स्ट पॉइंट है 19। शॉर्ट सर्किट क्या होता है, अच्छा क्या बताओ, आपने न्यूज वगैरह में अक्सर सुना होगा कि शॉर्ट सर्किट से आग लग गई। ये वर्ड बहुत आते हैं, बहुत ज्यादा न्यूज में आता है कि शॉर्ट सर्किट से आग लग गई, आपने वर्ड सुना होगा। आपको पता है शॉर्ट सर्किट में क्या होता है? ये जो आपने दो वायर पढ़े थे ना अभी, अभी दो वायर पढ़े थे, कौन कौन से, लाइव वायर और न्यूट्रल वायर। अगर ये लाइव वायर और न्यूट्रल वायर किसी कारण से जुड़ जाए आपस में, लाइव वायर और न्यूट्रल वायर किसी कारण से आपस में जुड़ जाए तो इससे बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिक करंट प्रोवाइड होने लगती है, और इतनी ज्यादा इलेक्ट्रिक करंट प्रोवाइड हो जाती है कि आग लग जाती है। तो आपको लिखना पड़ेगा व्हेन लाइव वायर एंड, लिखो ना, देखो क्या लिखा हुआ है, when live wire come in direct contact with a neutral wire. यही तो मैं कह रहा हूं कि जब लाइव वायर, जब लाइव वायर कांटेक्ट में आता है किसके, न्यूट्रल वायर के, जब लाइव वायर न्यूट्रल वायर के कांटेक्ट में आता है किसी कारण से एक्सीडेंटली, तो रेसिस्टेंस बहुत ज्यादा कम हो जाता है और इससे ओवरलोडिंग हो जाती है, यानी करंट बहुत ज्यादा फ्लो होने लगता है और इससे आग लगने की समस्या बढ़ जाती है। तो बच्चों अगर आपके एग्जाम में है ना शॉर्ट सर्किट क्या होता है, तो मेन तो आप याद रखना कि live wire and neutral wire जब एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आता है एक्सीडेंटली तो रेसिस्टेंस लो हो जाती है, ओवरलोडिंग की समस्या होती है जिससे आग लग जाता है। ठीक है बेटा, तो बना के मत लिखना, पता लगा आप बना के लिखने लगे आग लग जाती है, वो फैक्ट्री में आग लग गई, शॉर्ट सर्किट हो गया, मैंने न्यूज में सुना था। भाई ये सब नहीं लिखना, ये सब चीजें आपको सिर्फ समझाने के लिए यूज कर रहा है, ये एसएसटी नहीं है, ये साइंस है। आपको एज इट इज यही लिखना है, बस यही लिखना है, बस इतना ही लिखना है, ज्यादा कहानी नहीं लिखनी, केवल इतना लिखना है कि when live wire come in the direct contact with the neutral wire accidentally the resistance would be low and can be result in overloading, this result in the case of fire, ये, अ, आग पकड़ सकती है। तो ये शॉर्ट सर्किट में आपको ये आंसर लिखना है, आपकी तरफ से कोई कहानी मत लिखना बेटा, ठीक है। लास्ट पॉइंट आता है बेटा ओवरलोडिंग। ओवरलोडिंग का मतलब क्या है, वैसे भी होता है ओवरलोडिंग, ओवरलोड होना, बाइक का चालान कट जाता है ना, तीन लोग बैठ जाते हो, क्यों?
क्योंकि पुलिस वाले कहते हैं आप ओवरलोडिंग करके चल रहे हो, दो लोगों के लिए अलाउड, आप तीन लोग बैठ रहे हो, तो ओवरलोडिंग का चालान कट गया। ट्रक का चालान कट जाता है, ओवरलोडेड होता है, हम बोलते हैं ओ ट्रक तो बहुत ओवरलोडेड है, तो बहुत ज़्यादा माल पड़ा हुआ है। तो ओवरलोडिंग का मतलब क्या है? कैपेसिटी से ज़्यादा, कैपेसिटी से ज़्यादा लोड होना। भाई आपने मीटर लगा रखा है दो किलो का, एक किलो का, आपने घर के अंदर मीटर लगा रखा है एक किलो का, और आपके अंदर एसी चल रहा है पाँच पाँच, तो कैसे लोड झेलेगा? वो करंट ज़्यादा मांग रहा है, उतना आपका मीटर झेल नहीं पाएगा, तो वो ओवरलोडिंग की समस्या है, कैपेसिटी से ज़्यादा डिमांड करना। तो when current drawn is more, जब करंट की ज़्यादा डिमांड होती है करंट कैरिंग कंडक्टर में, उसके कैपेसिटी से, कैपेसिटी से ज़्यादा करंट की डिमांड होती है किसी कंडक्टर के अंदर, तो उससे ओवरलोडिंग होती है। और ओवरलोडिंग का कारण क्या है, क्यों होता है ऐसा? एक्सीडेंटली हाइक इन वोल्टेज, अगर वोल्टेज बहुत ज़्यादा बढ़ जाए या बहुत ज़्यादा use more than one appliances, जब हम बहुत ज़्यादा अप्लायंसेज का यूज करते हैं एक सिंगल सॉकेट में, एक सिंगल सॉकेट में जब हम बहुत ज़्यादा अप्लायंसेज का इस्तेमाल करते हैं तो उससे भी ओवरलोडिंग की समस्या बढ़ जाती है। तो ये 20 पॉइंट थे बेटा इस चैप्टर के। ये चैप्टर जो था इतना आसान नहीं था, ये 20 पॉइंट याद कर लोगे, मैं आपको कंफर्म कह सकता हूँ कि आपका एग्जाम में इसी 20 पॉइंट में से अधिकतर आता है, क्योंकि प्रीवियस ईयर के पेपर अगर देखोगे तो मोस्टली ये 20 पॉइंट में से आ रहा है बेटा। तो इन 20 पॉइंट को पहले कॉपी में लिख लो, वीडियो से कोई फर्क नहीं पड़ता, आप इसे रजिस्टर में लिखो, रजिस्टर में लिखोगे आधी चीज़ें याद हो जाएगी। वीडियो को दो से तीन बार देखो, तीन बार देखो, चार बार देखो, तो जब वीडियो को बार बार देखोगे आपको अधिकतर चीज़ें याद होने लगेगी इसका मतलब क्या है। ठीक है बच्चों, तो अच्छे से प्रिपरेशन करना, बेस्ट विशेष मेरी तरफ से आपको, अच्छे से पढ़ाई करना बेटा, कोई दिक्कत हो कमेंट करके पूछ लेना। इन ट्वेंटी पॉइंट को इस चैप्टर में याद करना, ठीक है बेटा। बेस्ट ऑफ लक मेरी तरफ से आपको, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको बच्चों।